जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी करंट अफेयर्स की क्लास में। मैं हूं आप सभी का Raja Gupta और प्यारे दोस्तों आज हम यहाँ पे टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की क्लास में Nobel Prize 2024 को डिस्कस करने वाले हैं। दो घंटे पहले चिकित्सा के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की घोषणा हुई है। तो साथियों जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो आपको इस चैनल पर मिलेंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको रेगुलर इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते रहें। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। Pdf आपको हमारे एप्लीकेशन पे मिल जाएगी। अभी बस आप बहुत ध्यान से प्यार से सुनिए, सब कुछ आपको क्लास में ही याद करा दूंगा, बस फोकस होकर के पढ़िएगा। सबसे पहले हम पूरा थ्योरी पढ़ेंगे और फिर लास्ट में हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यू भी लगाएंगे ताकि ये तो पता चले कि क्लास में आपने कितने अच्छे से पढ़ा है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। दोस्तों दो घंटे पहले ही मेडिसिन यानी चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की घोषणा हुई है। इसमें आपको दो व्यक्ति दिख रहे हैं, एक का नाम है Victor Ambros और दूसरा यहां पर आप देखिए Gary Ruvkun. ये दोनों यूएसए से बिलोंग करते। तो पहला प्रश्न तो आपसे पूछा जाएगा कि किन्हें मिला, दूसरा प्रश्न पूछा जाएगा किस देश से बिलोंग करते हैं। अब सवाल ये उठता है इनको किस क्षेत्र में दिया गया, ये तो आपको पता चल गया, लेकिन कौन सा काम किया इन्होंने। तो साथियों इन्होंने यहाँ पे डिस्कवरी की है, नोबेल पुरस्कार जिनको मिला है, यहाँ पे माइक्रो आरएनए की खोज की है और पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल जीन विनियमन, इसे हम कहते हैं जीन रेगुलेशन, तो इन्होंने इसमें एक अहम रोल निभाया है, तो इन्हें संयुक्त रूप से अवार्ड यहाँ पे दिया गया है। अब दोस्तों इनका नाम याद करने के लिए मैंने बहुत ही बेहतरीन सी ट्रिक बनाई है। अब मैं आपसे बोलूंगा, आप इमेजिन करिएगा। तो यहाँ पे गैरी लिखा हुआ है तो आपको याद रखना है गौरी, गौरी एक लड़की है, ठीक है, और यहाँ पे लिखा विक्टर, और गौरी और दूसरा लड़का विक्टर है, ठीक है। दोनों जो है एक दूसरे से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं और दोनों के बीच में बहुत अच्छा रिलेशन है और ये दोनों डॉक्टर हैं और दोनों जो है मेडिसिन के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। समझ गए आप? मुझे, मुझे लगता है आपको याद हो गया होगा। तो गौरी और विक्टर आपको याद रखना है, मेडिसिन के क्षेत्र में इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है। अब दोस्तों और भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स को समझते हैं कि नोबेल पुरस्कार क्यों दिया जाता है, कब से स्टार्ट हुआ है। तो देखिए नोबेल पुरस्कार जो है दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड है। नोबेल पुरस्कार से बड़ा कोई भी बड़ा अवार्ड नहीं है पूरे वर्ल्ड में। दोस्तों ये अवार्ड जो है अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है, जो कि एक केमिस्ट थे, साथ ही साथ इंजीनियर भी थे। अब आपसे पूछा जा सकता है इनका जन्म कहां पर हुआ है, तो स्टॉकहोम स्वीडन में इनका जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी टेंथ दिसंबर 1896 को।
तो जो भी नोबल अवार्ड्स होते हैं दोस्तों, इसकी घोषणा अक्टूबर मंथ में हो जाती है, लेकिन ये अवार्ड दिए जाते हैं टेंथ ऑफ दिसंबर को, और टेंथ दिसंबर को हम विश्व मानवाधिकार दिवस भी मनाते हैं। दोस्तों यहाँ पे याद रखना है, इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था 1867 में, जिसकी वजह से आज पूरी दुनिया एक दूसरे के ऊपर मिसाइल फेंक रही है। तो वहां पे डायनामाइट का खोज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था और वो नोबल अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। दोस्तों अल्फ्रेड नोबेल ने ब्लास्टिंग कैप नाम का एक यहाँ पे विस्फोटक उपकरण भी बनाया था। दोस्तों इन्होंने अपनी पूरा जीवन इनोवेशन के लिए, आविष्कार के लिए यहाँ पे समर्पित कर दिया था और 355 इन्वेंशन इन्होंने किए हैं और ये पेटेंट भी इनके नाम है। देखिए दोस्तों, अल्फ्रेड नोबेल की जो पुण्यतिथि है, यानी इनकी जो डेथ है, वो 10 दिसंबर को यहाँ पे हुई थी। तो 10 दिसंबर को अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर ये अवार्ड दिए जाते हैं। लेकिन पुरस्कारों की जो घोषणा अक्टूबर मंथ में होती है, जो मैंने आपको अभी रिसेंटली में बताया है। देखिए नोबल फाउंडेशन है जो कि रेस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन है नोबेल पुरस्कार देने के लिए, और 1900 में आपको याद रखना है नोबल फाउंडेशन की स्थापना की गई थी। दोस्तों अल्फ्रेड नोबेल ने यहाँ पे तय किया था कि जो भी इन्होंने अपना जीवन भर का पैसा यहाँ पे इकट्ठा किया है, तो कुछ हिस्सा वो उन्होंने अपने रिश्तेदारों को दे दिया था, लेकिन जो बचा हुआ पैसा था एक फंड यहाँ पे इकट्ठा हुआ और इन्होंने कहा मेरे मरने के बाद आप इस पैसे को बैंक में डिपॉजिट कर दीजिएगा और उससे जो यहाँ पे इंटरेस्ट आएगा, उससे जो ब्याज आएगा, उस ब्याज को, उस इंटरेस्ट को उन सभी लोगों में बांट दीजिएगा जो हर साल यहाँ पे लोगों की भलाई के लिए, लोगों की मानवता के लिए काम करते हैं। दोस्तों इन्होंने जो डायनामाइट का आविष्कार किया था उसकी वजह से इनकी भाई की मृत्यु हो गई थी, डेथ हो गई थी, और इस बात का एहसास इनको हो चुका था कि इन्होंने बहुत ही गलत इन्वेंशन कर दिया है, जिसकी वजह से आने वाले समय में बहुत बड़ा यहाँ पे नुकसान दुनिया को झेलना पड़ सकता है। इसी को देखते हुए दोस्तों इन्होंने फैसला किया था। तो दोस्तों ये जो पैसा है कहाँ पे जमा है, तो स्वीडिश बैंक में सारा पैसा जमा किया गया है और इसी के इंटरेस्ट से हर साल नोबेल अवार्ड दिए जाते हैं। दोस्तों और भी डिटेल्स को समझते हैं, मैं जानता हूं आपको बहुत इंटरेस्ट, यानी बहुत ही इंटरेस्ट के साथ आप सुन रहे होंगे, बस सुनते चलिए, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। दोस्तों नोबेल अवार्ड जो है किन किन क्षेत्रों में दिया जाता है, तो फिजिक्स यानी भौतिकी के क्षेत्र में, केमिस्ट्री के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में, लिटरेचर के क्षेत्र में और शांति के क्षेत्र में। तो पांच क्षेत्रों में नोबेल अवार्ड्स यहाँ पे दिए जाते हैं। 1968 में स्वीडिश बैंक के द्वारा यहाँ पे तय किया गया कि इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में भी नोबेल अवार्ड दिए जाएंगे और पहली बार 1969 में नोबेल अवार्ड दिए गए 1969 में। ठीक है, तो साथियों यहाँ पर देखिए आप, अगर आपसे पूछा जाए कि जो भी अवार्ड सेरेमनी होती है वो कहाँ पर होती है, तो जो शांति का नोबेल अवार्ड दिया जाता है वो नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो है, यहाँ पे दिया जाता है।
जबकि जितने भी जो अदर प्राइजेस हैं, पांच अवार्ड हैं, वो स्टॉकहोम स्वीडन में अवार्ड दिए जाते हैं। और दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक साल में कितने लोगों को, मैक्सिमम लोगों को अवार्ड दिया जा सकता है। तो एक साल में मैक्सिमम तीन लोगों को अवार्ड दिया जा सकता है नोबेल अवार्ड्स। दोस्तों 2024 में एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए कि जो भी नोबेल प्राइज यहाँ पे जीतता है, विनर होता है, उसको 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनर, अगर हम रुपयों में बात करें तो 8.9 करोड़ से ज़्यादा रुपए उनको मिलते हैं। ये अपडेट आपको याद रखना है। अब कौन सा प्राइज किस संस्था के द्वारा दिया जाता है, आइए यहाँ पे समझते हैं। तो छह क्षेत्रों में आपको याद रखना है, physics, chemistry, maths, PCM lab आपको याद रखना है। फिजिक्स, केमिस्ट्री यहाँ पर आपको याद रखना है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, लिटरेचर, इकोनॉमिक्स और पीस। तो यहाँ पे छह क्षेत्रों में अवार्ड दिए जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फिजिक्स के क्षेत्र में, तो वो Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। केमिस्ट्री जो है, केमिस्ट्री में जो अवार्ड है Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा अवार्ड दिया जाता है। फिजियोलॉजी और जो मेडिसिन का जो अवार्ड है ये कारोलिंस्का इंस्टीट्यूट के द्वारा दिया जाता है। लिटरेचर यानी साहित्य के क्षेत्र में स्वीडिश एकेडमी के द्वारा अवार्ड दिया जाता है। पीस के क्षेत्र में नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी जो है ओस्लो में है, तो शांति का पुरस्कार इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दिया जाता है। इकोनॉमिक साइंस, इकोनॉमी यानी आप समझ गए होंगे अर्थशास्त्र के क्षेत्र में Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे बात करूंगा उन सभी भारतीयों के बारे में जिन्होंने अब तक यहाँ पे नोबेल पुरस्कार जीते हैं। तो अब तक टोटल टेन ऐसे इंडियंस थे जिनको नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। तो सबसे पहले हम जो बात करेंगे वो है रविन्द्रनाथ टैगोर। 1911 में इनको लिटरेचर के क्षेत्र में अवार्ड मिला था। दूसरे सीवी रमन 1930 में भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में, हरगोविंद खुराना को 1968 में मेडिसिन के क्षेत्र में, मदर टेरेसा को 1979 शांति के क्षेत्र में, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को 1983 में फिजिक्स के क्षेत्र में, अमर्त्य सेन को इकोनॉमिक्स में 1998 में, वी एस नैपॉल इन्हें यहाँ पे लिटरेचर के क्षेत्र में 2001 में मिला, और वेंकट रमन रामाकृष्णन को 2009 में, जिन्हें हम सीवी रमन भी कहते हैं, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में इनको यहाँ पे अवार्ड मिला है। ठीक है, सो माफ कीजिएगा, वेंकट रमन रामाकृष्णन को यहाँ पे मिला, ये केमिस्ट्री के क्षेत्र में। कैलाश सत्यार्थी को 2014 में शांति के क्षेत्र में मलाला यूसुफज़ई के साथ मिला था। अभिजीत बनर्जी सबसे रिसेंट है, 2019 में इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में इनको नोबेल प्राइज मिला है। 2019 के बाद अभी भी कोई भी भारतीय नहीं है जिसको नोबेल पुरस्कार मिला हो।
दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूं। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि हमको Pdf कहां पे मिलेगी, तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। ये हमारा Studykar application है जहां पर आपको डेली करंट अफेयर्स की Pdf आपको मिलती है। आप यहाँ पे ई बुक्स में जाएंगे, यहाँ पे आप Test Series में जाएंगे, यहाँ पे आप टेस्ट पास में जाएंगे, तो यहाँ पर आपके लिए बहुत सारी चीजें हैं। आप ई बुक्स में जाएंगे तो आपको हर मंथ की Monthly Current Affairs मिलेगी, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में। Topic wise current affairs, marathon class Pdf, yearly half yearly Pdf भी आपको यहीं पे मिल जाती है। GK जीएस की जितनी भी ई बुक्स हैं हिंदी इंग्लिश मीडियम में आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। प्यारे साथियों, जो आप टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं तो आपको Pdf इस क्लास की जो आप पढ़ रहे हैं नोबल की यहाँ पे मिल जाएगी। चलिए हम अपने सेशन को आगे बढ़ाते हैं और हम बात करते हैं ऐसी महिला की जिन्होंने नोबेल पुरस्कार जीता है और सबसे पहली महिला कौन है। तो आप यहाँ पे इमेज में देख रहे हैं, इनका नाम है मैरी क्यूरी। तो फिजिक्स के क्षेत्र में 1903 में इनको अवार्ड मिला है, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा इनके पास एक और उपलब्धि है, इन्होंने नोबेल पुरस्कार जीता है और ये सबसे पहली महिला तो है ही, लेकिन इनको यहाँ पे अलग-अलग क्षेत्रों में भी अवार्ड मिला है। यानी एक ऐसी महिला जिनको यहाँ पे फिजिक्स के क्षेत्र में और केमिस्ट्री के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। तो 1903 में फिजिक्स के क्षेत्र में, 1911 में केमिस्ट्री के क्षेत्र में इनको अवार्ड मिला है। वहीं पे अगर आपसे पूछा जाए ऐसे कौन से पुरुष हैं, ऐसे कौन से मेल हैं जिनको नोबेल पुरस्कार अलग-अलग क्षेत्रों में मिला है, तो लीनस पॉलिंग है 1954 में केमिस्ट्री में और 1962 में यहाँ पे पीस यानी शांति के क्षेत्र में इनको अवार्ड दिया गया। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं नोबेल पुरस्कार सम्मानित किए जाने वाले सबसे पहले एशियाई व्यक्ति और सबसे पहले भारतीय कौन है, तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं। गीतांजलि के लिए इनको 1913 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। भौतिकी के क्षेत्र में, फिजिक्स के क्षेत्र में सबसे पहला नोबेल पुरस्कार किसे मिला, तो इनका नाम है विल्हेम कॉनराड रॉन्टगन। इन्होंने एक्सरे की खोज की। आज देखिए अगर इन्होंने इसका डिस्कवरी नहीं किया होता तो हमें कैसे पता चलता कि हमारे शरीर में कौन सी हड्डी टूटी हुई है। तो एक्सरे के माध्यम से आपने देखा होगा, आपको पता चल जाता है कि आपके बोन में कहाँ पे ब्रेक हुआ है। दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट हम बात करेंगे लिटरेचर यानी साहित्य, साहित्य के क्षेत्र में अंग्रेजी भाषा में नोबेल पुरस्कार सबसे पहले किसे मिला, तो रूडयार्ड किपलिंग को मिला था। The jungle book के लिए इनको मिला 1907 में। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं दोस्तों नोबेल शांति पुरस्कार सबसे पहले किसे मिला है, तो देखिए यहाँ पे मैं आपको एक संस्था भी बताऊंगा। तो यहाँ पे इंटरनेशनल रेड क्रॉस के जो संस्थापक है जीन हेनरी डुनंट और यहाँ पे फ्रेंच शांति सोसाइटी के संस्थापक और सबसे पहले अध्यक्ष फ्रेडरिक पेसी, इन दोनों को 1901 में एक साथ यहाँ पे अवार्ड दिया गया है और वो है यहाँ पे पीस प्राइज है। ठीक है दोस्तों, नोबेल शांति पुरस्कार सम्मानित किए जाने वाली सबसे पहली महिला कौन सी है? तो ऑस्ट्रिया की Baroness Bertha Sophie Felicita von Suttner, 1905 में इनको यह अवार्ड मिला था और ये अवार्ड था शांति पुरस्कार इनको मिला था, सबसे पहली महिला है। दोस्तों, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित सबसे कम उम्र की व्यक्ति कौन है? तो 17 साल की उम्र में शांति के क्षेत्र में मलाला यूसुफजई को अवार्ड मिला था। दोस्तों, इनको गोलियों से भून दिया गया था क्योंकि ये महिलाओं की शिक्षा, महिलाओं के अधिकारों की बात करती थी। तो कैलाश सत्यार्थी के साथ इनको 2014 में नोबेल पीस प्राइज मिला है। चलिए दोस्तों, यहाँ पे नोबेल पुरस्कार तीन बार जो सम्मानित किया गया एकमात्र ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है? तो ये है इंटरनेशनल रेड क्रॉस कमेटी, 1917 में, 1944 में और 1963 में तीन बार इनको यहाँ पे अवार्ड दिया गया, एकमात्र ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है। अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है और जो पूछा भी जा सकता है कि ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिनको ओलंपिक अवार्ड के साथ साथ नोबेल प्राइज भी मिला? तो एकमात्र ऐसा व्यक्ति है, इनका नाम है फिलिप नोएल, ठीक है, जो कि यूनाइटेड किंगडम से बिलोंग करते हैं। इन्होंने एंटवर्प में 1920 में इन्होंने ओलंपिक में 1500 मीटर में रजत पदक जीता था, सिल्वर मेडल जीता था और 1959 में नोबेल शांति पुरस्कार भी जीता है। चलिए अब मैं आपको उन सभी नामों की लिस्ट बता देता हूं जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता है। दो बार सम्मानित होने वाले ऐसे चार व्यक्ति हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैरी क्यूरी हैं 1903 में, 1911 में। दूसरे हैं लिनुस पॉलिंग 1954 में, 1962 में। फिर है तीसरे जॉन बार्डिन 1956 में, 1972 में। और चौथे हैं फ्रेडरिक सेंगर 1958 में, 1980 में। दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे महात्मा गांधी जी की, जिनको पांच बार नॉमिनेट तो किया गया लेकिन एक भी बार इनको नोबेल पीस प्राइज नहीं मिला, ठीक है। तो इनको यहाँ पे 1937 में, 1938 में, 1939 में इन्हें नॉमिनेट किया गया और 1947 में भी नॉमिनेट किया गया। नामांकन तो हुआ लेकिन इनको अवार्ड नहीं मिला। और आखिरी बार 1948 में भी नामांकित किया गया, लेकिन महज चार दिन के बाद इनकी यहाँ पे एसेसिनेट किया गया, इनकी हत्या कर दी गई, नाथूराम गोडसे ने हत्या कर दी थी। और इसके बाद उस समय ऐसा नियम था कि मरणोपरांत किसी व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार नहीं मिलेगा, तो इनको यहाँ पे नोबेल पीस प्राइज नहीं मिला। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी ने थ्योरी तो पूरे पढ़ ली है, अब लास्ट में आपका 15 क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है। आइए देखते हैं कि आपने कितने अच्छे से पढ़ा है, आपका यहाँ पे टेस्ट भी हो जाएगा। आइए देखते हैं दोस्तों, पहला क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई है? तो देखिए नोबेल पुरस्कार जो है 1901 में स्टार्ट किए गए, 1901 से।
नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स, नोबेल अवार्ड जो है छह क्षेत्रों में दिया जाता है, physics, chemistry, medicine, literature, economics and peace. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, उससे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे इकोनॉमिक्स, केमिस्ट्री, लिटरेचर, यहाँ पे आप देखिए शांति, भौतिकी और शरीर विज्ञान, फिजियोलॉजी के क्षेत्र में। नोबेल पुरस्कार किनकी याद में हर साल दिया जाता है? तो नोबेल पुरस्कार जो है फ्रेंड्स, हमने आपको पढ़ाया है, अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। और ये जो अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन है ये टेंथ ऑफ दिसंबर में होते हैं, लेकिन अक्टूबर में इसकी घोषणा हो जाती है। नोबेल प्राइज हर साल कब दिया जाता है? तो नोबेल प्राइज हर साल टेंथ दिसंबर को दिया जाता है। और टेंथ दिसंबर को क्या मनाते हैं आपको पता है? एक इंपॉर्टेंट डे भी मनाते हैं, मानव अधिकार दिवस। ठीक है, ह्यूमन राइट्स डे भी सेलिब्रेट करते हैं। पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे तो आपसे पूछा जा रहा है, तो टेन दिसंबर 1901 को पहली बार नोबेल पुरस्कार दिए गए थे। नोबेल पुरस्कार से तीन बार सम्मानित एकमात्र ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति, International Committee of the Red Cross. ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसे तीन बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। नोबेल पुरस्कार के अंतर्गत कितनी राशि दी जाती है? तो इसमें आपको कितनी राशि मिलती है? 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनर, लगभग 9 करोड़ रुपए समथिंग। मेडिसिन में 2023 का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार आजकल करंट अफेयर पूछ लिया जाता है लास्ट ईयर का, इसलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है। 2024 में जितने अपडेट्स आएंगे वो तो मैं आपको पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा, लेकिन साथ ही साथ हम यहाँ पे पिछले साल को भी पढ़ेंगे। तो बताएं जल्दी से, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कैटलिन कारिको और ड्रू विस्मैन। तो नोबेल पुरस्कार यहाँ पे दिया गया था इनको, कैटलिन कारिको, ड्रू विस्मैन को। एमआरएनए टेक्नोलॉजी से इन्होंने कोरोना वैक्सीन के जरिए दुनिया भर में कोरोना का जो महामारी थी उसको खत्म किया था। भौतिकी का नोबेल प्राइज पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? तो देखिए फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा पियरे ऑगस्टिनी, फेरेंस क्राउसेस और Anne L'Huillier, all of the above. इन तीनों को यहाँ पे अवार्ड दिया गया। इलेक्ट्रॉन्स पे स्टडी करने के लिए अवार्ड इन्हें मिला है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार जॉन फोसे को दिया गया, इनका संबंध किस देश से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये नॉर्वे से बिलोंग करते हैं, नॉर्वे इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं जॉन फोसे को, जो कि नॉर्वे के लेखक हैं। ठीक है, नोबेल शांति पुरस्कार 2023 किसे मिला? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस बार डेफिनेटली आएगा। तो नरगिस मोहम्मदी को नोबेल शांति पुरस्कार 2023 दिया गया है। ईरान की महिला पत्रकार है, साथ ही साथ एक्टिविस्ट है नरगिस मोहम्मदी। तो यहाँ पे तेरह बार गिरफ्तार की जा चुकी हैं क्योंकि इन्होंने महिलाओं की अधिकार, महिलाओं की आज़ादी की बात, महिलाओं के हक की बात इन्होंने कही है। रसायन का नोबेल पुरस्कार 2023 किसे मिला? केमिस्ट्री के क्षेत्र में।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माउंगी बवेंडी, लुइस ब्रूस और एलेक्सी एकिमो, इन तीनों को अवार्ड दिया गया है। तो देखिए आप ये तीनों अमेरिकी मूल के केमिस्ट हैं और इन्होंने क्वांटम डॉट्स की खोज की है। ये क्वांटम डॉट्स क्या होते हैं जो आप मुझे देख पा रहे हैं, जो स्क्रीन में लाइट पड़ती है, तो इसकी वजह से यहाँ पे स्क्रीन में आप ब्राइटनेस देखते हैं, उसकी वजह से आपको बहुत सारा कुछ विजिबल है। तो इसी क्वांटम डॉट्स की खोज की वजह से इनको यहाँ पे सम्मानित किया गया है। तो क्वांटम डॉट्स एक नैनो पार्टिकल होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, ठीक है। क्लाउडिया गोल्डिन को इकोनॉमी का नोबेल प्राइज मिला है, इनका संबंध किस देश से है? तो क्लाउडिया गोल्डिन का जो रिलेशन है यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका रिलेशन इनका अमेरिका से इनका रिलेशन है। तो क्लाउडिया गोल्डिन ने बताया था कि लगातार मार्केट में महिलाओं का जो रोल है वो बढ़ता जा रहा है और इनके योगदान के लिए इनको यहाँ पे अवार्ड मिला है। नोबेल पुरस्कार सम्मानित किए जाने वाले सबसे कम एज के व्यक्ति कौन है? तो सबसे कम एज के व्यक्ति यहाँ पर मलाला यूसुफजई, जो केवल 17 इयर्स की, 17 साल की हैं, ठीक है। इनको नोबेल पीस प्राइज मिला 2014 में। आज का आखिरी क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर, अंग्रेजी भाषा में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार सम्मानित किए जाने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन थे? आपको इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स पे देना है, मैंने आपको पढ़ाया है, आप बताइए इसका आंसर कमेंट बॉक्स पर। दोस्तों आज का सवाल है आप लोगों के लिए, और एक और क्वेश्चन है कि भारत अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा दक्षता हब में शामिल हो गया है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा एप्लीकेशन के बारे में बता दूं, तो जो आप यहाँ पर देखिए डेली करंट अफेयर्स यहाँ पे देख रहे हैं, तो डेली करंट अफेयर्स की पीडीएफ आपको यहाँ पे मिलेगी। ई बुक्स यहाँ देखिए, Test Series देखिए, टेस्ट पास देखिए। तो ई बुक्स में आप जाएंगे तो हर महीने की Monthly Current Affairs, अभी सितंबर मंथ की Monthly Current Affairs अपलोड हो चुकी है, आप जाइए उसे डाउनलोड करिए, पढ़िए। यहाँ पे टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की पीडीएफ आपको मिलेगी। जो क्लास आप अभी पढ़ रहे हैं इसकी पीडीएफ आपको डाउनलोड करना है तो आप जाइए यहाँ से डाउनलोड करिए। जितनी भी मैराथन क्लास है इनकी पीडीएफ यहाँ होती है। ईयरली हाफ ईयरली पीडीएफ भी आपको यहीं पे मिलेगी। GK जीएस की जितनी भी हिंदी इंग्लिश मीडियम में आपको ई बुक्स हैं वो आपको यहाँ पे अवेल कराई गई हैं। जनवरी से लेकर सितंबर तक का 9 महीने का करंट अफेयर्स 500 mcq के साथ हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको यहाँ पे उपलब्ध करवाया जा रहा है। डेली आप यहाँ पे टेस्ट भी दे सकते हैं, Test Series में जाएंगे तो यहाँ पे डेली करंट अफेयर्स का टेस्ट और स्टैटिक GK का बुक का भी टेस्ट होता है, डेली टेस्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए Test Series में जाएंगे तो Monthly Current Affairs अगर आपको हर महीने का लगाना है तो जनवरी से लेकर सितंबर तक का हर महीने का Monthly Current Affairs का भी टेस्ट है, आप वहाँ पे टेस्ट भी लगा सकते हैं। और एक यहाँ पे टेस्ट पास है जिसमें किसी भी एग्जाम, भारत का कोई भी एग्जाम अगर आप क्रैक करना चाहते हैं तो आप जो है यहाँ पे एक साल की वैलिडिटी के साथ सभी एग्जाम के लिए आप यहाँ पे टेस्ट पास को एनरोल कर सकते हैं।
Raja Gupta current affair हमारा टेलीग्राम चैनल, आप इसे ज्वाइन करना मत भूलना। ये हमारा स्टैटिक GK बुक है जिसमें हमने 81 टॉपिक्स को कवर किया है और 81 टॉपिक्स में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Polity, history, art and culture, बहुत सारे यहाँ पे टॉपिक्स कवर किए गए हैं। और मैं आपको डेली पेज भी देता हूँ जहाँ पर आपका डेली टेस्ट भी होता है, तो आप पढ़िए और आप topic wise page wise test भी दीजिए। तो ऐसी चीज़ें हम यहाँ पे कर, करा रहे हैं। अगर आपको इस बुक को ऑर्डर करना है तो इसका लिंक हमारी जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, हमारे कमेंट बॉक्स पे पिन किया गया, आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप हमारी वेबसाइट में लॉन्च हो जाएंगे, वहाँ से आप बुक को डाउनलोड कर सकते हैं और बुक को आप अपने घर तक मंगवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलने का समय हो गया, इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन के साथ। तब तक के लिए stay connected, stay tuned, don't forget to subscribe, keep liking, keep sharing your favourite channel Raja Gupta current affair. जय हिंद, जय भारत।